हेलो गाइज, कैसे हो आप लोग। बहुत बहुत स्वागत है आपका super fast classes YouTube channel पे। दोस्तों इस वीडियो में हम देखेंगे क्लास टेंथ यूपी बोर्ड वालों के लिए उनके हिंदी से कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न। जी हाँ मेरे दोस्तों, और ये सारे के सारे प्रश्न आप लोग के board exam के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। तो इस वीडियो को आप थोड़ा सा भी, जी हाँ मेरे दोस्त, थोड़ा सा भी मिस मत करना और अंत तक देखते रहना, क्योंकि देखिए ये सारी की सारी जो रचनाएं हैं मैंने एक एक छांट छांट कर लिखा हुआ है जो काफ़ी इंपॉर्टेंट है। कई कई साल आप लोग के board exam में आ चुके हैं और यही रचनाएं हर साल आप लोग के board exam में आती हैं। जो शुरू के एक एक नंबर के जो प्रश्न होते हैं ना, उनमें ये सारे के सारे इन्हीं से पूछता है। तो चलिए मैं एक एक कर कर आपको सबको बताता हूँ, लेकिन उससे पहले कहूँगा अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन को भी दबा लेना, जिससे मेरी सारी वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो देखिए जो फर्स्ट रचना है यही काफ़ी इंपॉर्टेंट है, आप लोग देख सकते हो। जो फर्स्ट ही रचना है इंदुमती। जी हमारे दोस्त, जो ये इंदुमती है ना, ये हिंदी की प्रथम कहानी मानी जाती है और इसके लेखक है किशोरीलाल गोस्वामी। तो इस चीज़ को याद रखिएगा, इंदुमती हिंदी की प्रथम कहानी मानी जाती है, यानी यह एक कहानी विधा की रचना है जिसके लेखक कौन है, किशोरीलाल गोस्वामी जी। सेकेंड हम देख लेते हैं मेरे दोस्त, सेकेंड क्या है, परीक्षा गुरु, जो काफ़ी इंपॉर्टेंट है। जी हाँ मेरे दोस्त, परीक्षा गुरु, और इसको हिंदी का प्रथम उपन्यास माना जाता है, ठीक है, जिसको लिखा है लाला श्रीनिवास दास जी ने। तो कई प्रकार से इसमें प्रश्न पूछ पूछ सकता है कि परीक्षा गुरु किस विधा की रचना है, तो उपन्यास विधा की रचना है, या ऐसे पूछ सकता है कि परीक्षा गुरु के लेखक कौन है, तो लाला श्रीनिवास दास, या ऐसे भी पूछ पूछ सकता है आपसे प्रश्न कि हिंदी गद्य का प्रथम उपन्यास किसे माना जाता है, तो वो है परीक्षा गुरु। परीक्षा गुरु को हिंदी का प्रथम उपन्यास माना जाता है। तो ये दो रचनाएं काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इनको याद रखिएगा। उसी क्रम में मैंने लिख दिया है और एक काफ़ी इंपॉर्टेंट रचना, देखिए नहुस। जी हाँ मेरे दोस्त, नहुस को आ, हिंदी का मतलब प्रथम मौलिक नाटक माना जाता है और जिसके लेखक आप देख सकते हैं कौन है, गोपाल चंद्र गिरधर दास। तो इस चीज़ को भी आप याद रखिएगा। और मैंने जो ये आगे रेड रेड में लिखा है ना, मतलब इस इस साल ये प्रश्न आ चुके हैं, जैसे परीक्षा गुरु दो हज़ार तेरह, सत्रह और बीस में आ चुका है, तो ये आगे रेड रेड में लिखने का यही मतलब है। तो नहुस प्रथम मौलिक नाटक है जिसके लेखक गोपाल चंद्र गिरधर दास जी हैं, ठीक है। उसके अलावा चलिए अगली रचना देख लेते हैं। अगली रचना आप लोग देखिए, अगली रचना है बाणभट्ट की आत्मकथा। आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं, देखिए बाणभट्ट की आत्मकथा उपन्यास विधा की रचना है और इसके लेखक हजारी प्रसाद द्विवेदी जी हैं। देखिए इस प्रश्न में लड़कों को क्या करता है कि काफ़ी सारे लड़के कंफ्यूज रहते हैं। कंफ्यूज क्यों रहते हैं, यहाँ पे देखिए मैं आपको बताता हूँ, एक मिनट। ओके, देखिए यहाँ पे कंफ्यूज लड़के क्यों रहते हैं, क्योंकि देखिए यहाँ पे इसमें विधा पूछता है कि बाणभट्ट की आत्मकथा किस विधा की रचना है, और लड़के यहाँ पे बाणभट्ट की आत्मकथा रचना में ये आत्मकथा से यूज हुआ है तो लड़के समझ लेते हैं कि आत्मकथा विधा की रचना है, लेकिन आत्मकथा विधा की रचना नहीं है, ये उपन्यास विधा की रचना है। ठीक है, रचना का नाम है बाणभट्ट की आत्मकथा और इसकी लेकिन जो इसकी विधा है ना वो उपन्यास विधा है, और जिसको लिखा है हजारी प्रसाद द्विवेदी जी ने। तो इस चीज़ को आप लोग मतलब याद रखना है, नहीं तो ये क्वेश्चन गलत हो जाएगा आप लोग के एग्जाम में। ठीक है, कि बाणभट्ट की आत्मकथा उपन्यास विधा की रचना है। अगली रचना काफ़ी इंपॉर्टेंट, इसमें कई रचनाएं मैंने शामिल किया है। देखिए गोदान, गबन, कर्मभूमि, रंगभूमि और सेवा सदन, ये सारी की सारी जो रचना है उपन्यास विधा की रचना है, किनकी? प्रेमचंद जी की। तो इस चीज़ को याद रखिएगा, गबन, गोदान, कर्मभूमि, रंगभूमि, सेवा सदन, ये सारे मतलब रचनाएं जो है ना, ये सारी रचनाएं ये प्रेमचंद की उपन्यास विधा की रचनाएं हैं। ठीक है, उसके अलावा आगे चलते हैं, अगली रचना आप स्क्रीन पे देख सकते हो, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, गेहूं और गुलाब। ठीक है, क्या है गेहूं और गुलाब, जो निबंध विधा की रचना है किसकी? रामवृक्ष बेनीपुरी की। तो ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इस चीज़ को आप लोग याद रखिएगा। उसी क्रम में अगली जो रचना है वो देखिए मेरी यूरोप यात्रा, ये यात्रा साहित्य, यात्रा वृत्तांत जिसे बोलते हैं, यात्रा वृत्तांत विधा की रचना है, जिसके लेखक हैं राहुल संकृत्यायन जी। जो राहुल संकृत्यायन एक प्रसिद्ध यात्रा साहित्य के लेखक माने जाते हैं। ठीक है, चलिए अगली रचना देख लेते हैं। अगली रचना काफ़ी इंपॉर्टेंट, जी हाँ मेरे दोस्त काफ़ी इंपॉर्टेंट, मेरी असफलताएं, गुलाब राय जी की रचना है, बाबू गुलाब राय जी की आत्मकथा विधा की रचना। किस विधा की रचना है? आत्मकथा विधा की रचना है बाबू गुलाब राय जी द्वारा लिखित मेरी असफलताएं। ठीक है, तो इस चीज़ को आप लोग याद रखिएगा। उसी क्रम में देखिए दो और काफ़ी वेरी वेरी इंपॉर्टेंट ये रचनाएं हैं। जी हाँ मेरे दोस्तों, ये दोनों की दोनों रचनाएं। फर्स्ट जो है लहरों के राजहंस, जो नाटक विधा की रचना है मोहन राकेश जी की, जो काफ़ी वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। और ये दीपदान भैया हर साल आता है। यहाँ मैंने मैंने केवल यहाँ सत्रह उन्नीस लिखा है, लेकिन मुझे जितना मालूम है यहाँ पे मैंने लिखा है, लेकिन दीपदान तो हर साल आता है। और ये एक प्रसिद्ध एकांकी विधा की रचना है जिसको लिखा है डॉक्टर राम राम कुमार वर्मा जी ने। देखिए इस राम कुमार वर्मा जी ने, ठीक है, देखिए इसको, इस प्रश्न को कई तरह से पूछता है कि एक प्रसिद्ध एकांकी विधा का नाम लिखिए, या तो एक प्रसिद्ध एकांकी विधा का नाम पूछ देगा तो वो है दीपदान, या ऐसे पूछ देगा एक प्रसिद्ध एकांकी लेखक का नाम लिखिए तो वो है डॉक्टर रामकुमार वर्मा। तो ऐसे इस प्रश्न को घुमा घुमा कर कई तरीकों से पूछता है, तो आप सीधे याद रखिएगा कि दीपदान एकांकी विधा की रचना है जिसके लेखक डॉक्टर राम रामकुमार वर्मा जी हैं। ठीक है, तो ये ये सारी की सारी रचनाएं आप लोग याद रखिएगा। उसके अलावा चलिए ये और भी बहुत सारी रचनाएं हैं, लेकिन इनको मैं छोड़ता हूँ। यहाँ मैं आ जाता हूँ यहाँ।
इन पे आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी पे। जी हाँ मेरे दोस्त, क्लास टेंथ के अगर आप स्टूडेंट हैं तो जो आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी हैं ना, इनकी सारी की सारी रचनाएं आप लोग याद कर लीजिएगा। सारी की सारी रचनाओं में आप चिंतामणि याद कर लीजिएगा, चिंतामणि, विचार विधि, रसमीमांसा और त्रिवेणी, इन सब के लेखक कौन हैं? इन सब के लेखक आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी हैं। ठीक है, तो ये आप लोग याद रखिए क्योंकि इनका मतलब कई बार मतलब पूछता रहता है इनका। ठीक है, आ, क्योंकि ये काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाते हैं क्लास टेंथ के, क्योंकि ये मतलब आ, पहला चैप्टर ही है शायद इनका मित्रता, और आ, मतलब कई सारी रचनाएं इनकी। देखिए ये देखिए आप लोग देख रहे हो ना स्क्रीन पे, ये किन, कितनी साल, कई कई साल इनकी रचनाएं पूछ चुका है एग्जाम में, तो इसलिए इनकी रचनाएं काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाती हैं। और आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी ने एक प्रसिद्ध इतिहासकार के रूप में भी प्रसिद्ध है, ये भी आप लोग याद रखिएगा। तो इस तरह से हमने कुछ ये इस वीडियो में रचनाएं देखा और उनकी विधाएं देखा और लेखकों का नाम देखा। इस प्रकार की और सारी आप वीडियो देखना चाहते हैं तो हिंदी की पूरी प्लेलिस्ट का लिंक इस वीडियो के मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। वहाँ मैंने बहुत सारी आ, मतलब हिंदी की जो रचनाएं हैं, उसके अलावा हिंदी में हर साल आने वाले प्रश्न हैं, सबको वहाँ इंक्लूड किया हुआ है। तत्सम शब्द, तद्भव शब्द, रस क्या होता है, सारी चीज़ें मैंने, ठीक है। तो आप जाकर चैनल पे, आप यूट्यूब पे Super fast classes सर्च कर चैनल पे जाकर और प्लेलिस्ट में जाकर आ, मतलब देख सकते हैं, या फिर इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी आपको लिंक मिल जाएगा। तो चलिए इस प्रकार की फिर नेक्स्ट वीडियो में मैं मिलूँगा आपसे जल्द, तब तक के लिए thank you.